हेलो गाइस, आप लोग कैसे हैं? Welcome back to my YouTube channel Kohinoor India kitchen में आप सभी का स्वागत है। तो आज मैं बनाऊंगी कुरमुरे, चटपटा कुरमुरे, जिसको चाय के साथ और वैसे भी खा सकते हैं। चटपटा कुरमुरे बनाने के लिए मैं ली हूँ कुरमुरे और सेंगदाना, चना दाल, करी पत्ता और चूड़ा, लहसुन चूड़ा मैं ली हूँ। करी पत्ते को फ्राई कर लेंगे, उसके बाद सेंगदाना को फ्राई कर लेंगे, फिर चने को फ्राई कर लेंगे। चना, सेंगदाना और लहसुन को हल्का ही फ्राई करें। इन सभी चीज़ों को तल कर अलग बर्तन में निकाल लेंगे और इसको और अच्छा चटपटा बनाने के लिए अब गैस को बंद कर देंगे। तेल हल्का गरम रहेगा, उस उसमें थोड़ी सी हल्दी, लाल मिर्च, चाट मसाला और काला नमक, सफ़ेद नमक मिक्स कर देंगे और तेल को ठंडा होने देंगे। तेल ठंडा होने के बाद जो मैंने कुरमुरे ली हूँ उसमें इन सारी चीज़ों को मिक्स कर देंगे। जो मैं सेंग सेंगदाना, लहसुन, चना दाल, करी पत्ता तल के रखी थी, वो सारी चीज़ों को मिक्स कर देंगे। लहसुन चूड़ा, तीखा चूड़ा और थोड़ा हल्का नमक डाल देंगे। नमक डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। आप इसको एक महीने, दो महीने, तुरंत गेस्ट आने पर या वैसे ही खाने का मन करे तो आप इसको खा सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी होता है और चटपटा होता है। चाय के साथ भी आप खा सकते हैं। सच बोल रही हूँ, ये चटपटा कुरमुरा इतना अच्छा और टेस्टी बना है। मैं बोलती हूँ आप लोग भी अपने घर में ट्राई करिए और इन्जॉय करिए। अगर Kohinoor India kitchen चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें और ऐसे चटपटे नाश्ते के लिए वीडियो को देखते रहें। वीडियो आगे तक शेयर करें। देखिए मैं इसको डब्बे में भर के रख दूँगी, आप कभी भी खा सकते हैं। Please subscribe my channel.